नमस्कार दोस्तों, मैं Saurabh Kumar Excel की वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में मैं आपको टेक्स्ट से रिलेटेड फॉर्मूले के बारे में बताऊंगा। जैसे कि मेरी पिछली वीडियो में आपने प्रॉपर, अपर और लोअर फॉर्मूले के बारे में सीखा था, तो इस वीडियो में आपको Left, Right, mid और concatenate फॉर्मूले के बारे में समझाऊंगा। तो चलते हैं अपनी Excel सीट पर और करके देखते हैं इसको। ये मेरी Excel सीट है, इस पर मैंने पिछली वीडियो में आपको अपर फॉर्मूले के बारे में, लोअर फॉर्मूले के बारे में और प्रॉपर फॉर्मूले के बारे में समझाया था। अब हम बात करते हैं Left फॉर्मूले के बारे में, Right और mid और concatenate फॉर्मूले के बारे में। तो बात करते हैं Left formula क्या करता है। जैसा कि आप जानते हैं, जो भी आपका टेक्स्ट होता है उसमें आपका फर्स्ट नेम होता है और उसका लास्ट नेम होता है। तो जैसे कि मुझे यहाँ पर उसका फर्स्ट नेम सर्च करना है तो मैं यहाँ पर Left फॉर्मूले का यूज करूँगा। किस प्रकार से, चाहे तो आप formula बार पर इंसर्ट फंक्शन पे आकर भी कर सकते हैं इस फॉर्मूले को क्रिएट, नहीं तो आप ये इक्वल लगाकर भी कर सकते हैं। तो मैं इक्वल लगाऊंगा और टाइप करूंगा L E F T, bracket start करूंगा। यहाँ पर मैं पूछ रहा है टेक्स्ट, तो टेक्स्ट आपका जो यहाँ पर दे रखा है मैं इसको ही ले लेता हूँ। आप कॉमा लगाएंगे, यहाँ पर पूछ रहा है नंबर ऑफ करेक्टर, तो नंबर ऑफ करेक्टर यानी कि आपको यहाँ पर इसका फर्स्ट नेम को लेना है, तो फर्स्ट नेम में कितने करेक्टर आ रहे हैं उसके नंबर को आपको यहाँ पर लिखना होगा। तो यहाँ पर सिक्स करेक्टर आ रहे हैं, आप गिनिएगा one two three four five and six. तो यहाँ मैं सिक्स टाइप करूंगा और ब्रैकेट को क्लोज करूंगा, एंटर मारूंगा तो देखेंगे आप सचिन यहाँ पर शो हो गया है। यही मैं चाहता था Left फॉर्मूले से। अब मैं यही formula आपको इंसर्ट फंक्शन के द्वारा भी लगा के सिखाता हूँ। तो आप formula बार पे जाएंगे, इंसर्ट फंक्शन पे जाएंगे और यहाँ पर आपको टाइप करना होगा Left, तो एल ई एफ टी, और आप यहाँ पर गो करते हैं तो आपका formula सबसे ऊपर यहाँ पर सिलेक्ट किया हुआ शो होता है। आप ओके करेंगे। अब यहाँ पर भी आप टेक्स्ट देंगे तो आपका टेक्स्ट जैसे कि विराट कुमार है तो आप उसको लेंगे, उसके बाद आप टैब दबाएंगे, यहाँ पर पूछ रहा है नंबर ऑफ करेक्टर, तो नंबर ऑफ करेक्टर यानी कि नेम है जो विराट, उसमें कितने करेक्टर आ रहे हैं, फाइव करेक्टर आ रहे हैं, तो आप यहाँ पर फाइव टाइप करेंगे और ओके करेंगे। तो आप देखते हैं विराट भी हमारा यहाँ पर आ गया है। इसी प्रकार से ये फॉर्मूले को आप यहाँ पर और भी नेमों के अनुसार लगा सकते हैं। ओके, जैसे कि मैं यहाँ पर फिल आउट कर देता हूँ क्योंकि यहाँ पर बाकी नेमों में भी फाइव फाइव करेक्टर आ रहे हैं, तो यहाँ पर ये भी formula मेरा काम कर जाएगा। तो आप देखेंगे पिया आ गया है, अनूप आ गया है, विजय आ गया है। तो आप समझ गए होंगे Left formula क्या करता है। अब हम बात करते हैं Right फॉर्मूले के बारे में। अब Right formula क्या करता है, जो भी आपका नेम है उसमें से आपका लास्ट नेम क्या है यानी कि उसका सरनेम क्या है उसको सर्च करके आप दिखा सकते हैं। तो मैं इक्वल लगाऊंगा, R I G S T type करूंगा, ब्रैकेट स्टार्ट करूंगा और यहाँ पर मैं टेक्स्ट दूंगा जो कोई टेक्स्ट पूछ रहा है, तो मैंने यहाँ टेक्स्ट दिया, कॉमा लगाया और यहाँ पर दे रहा है नंबर ऑफ करेक्टर। अब आपको लास्ट नेम उसका सर्च करना है तो लास्ट नेम में सिक्स करेक्टर आ रहे हैं, तो यहाँ पर भी आप सिक्स टाइप करेंगे और ब्रैकेट को क्लोज करेंगे, एंटर मारेंगे तो यहाँ पर सिंह आ गया है।
अब मैं यहाँ पर फंक्शन के थ्रू भी लगा देता हूँ। तो यहाँ पर इंसर्ट फंक्शन पर जाएंगे और यहाँ पर R I G S T type करेंगे, गो करेंगे तो Right आ गया है। आप ओके करते हैं तो यहाँ पर टेक्स्ट पूछ रहा है, तो Virat Kumar, number of character, Kumar में फाइव लेटर आ रहे हैं तो आप फाइव टाइप करेंगे और ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे और ओके करेंगे तो यहाँ पर कुमार भी आ गया है। अब आप इसको सभी पर भी लगा सकते हैं, तो इसको आप फिल आउट कर सकते हैं इस प्रकार से। तो यहाँ पर वर्मा आ गया है, गुप्ता आ गया है, लेकिन यहाँ पर चौहान नहीं आया है। क्यों नहीं आया है? क्योंकि यहाँ पर मैंने फाइव करेक्टर लिए थे, लेकिन चौहान में सेवन करेक्टर हैं, तो इसे दोबारा एडिट कर सकते हैं और यहाँ पर फाइव की जगह आप यहाँ पर सेवन भी कर देंगे तो उसका चौहान जो भी इसके कास्ट है, सरनेम है उसका, वो आ जाएगा। ओके, तो अब समझ में आ गया होगा Right formula क्या करता है। अब बात करते हैं mid फॉर्मूले के बारे में। mid formula होता है वो आपका मिडिल से कुछ भी टेक्स्ट को सर्च करता है। तो आप लगाते हैं mid, इक्वल टाइप करेंगे, M I D bracket start करेंगे और यहाँ पर टेक्स्ट देंगे। टेक्स्ट हमारा सचिन सिंह है। आप कॉमा लगाएंगे तो यहाँ पर देखेंगे ये पूछ रहा है स्टार्ट नंबर। अब मैं यहाँ पर सर्च करना चाहता हूँ कि सी एच आई एन आए, तो यहाँ पर स्टार्ट नंबर हुआ आपका सी, तो वन टू थ्री, थ्री नंबर पे आ रहा है आपका सी, तो यहाँ पर थ्री टाइप करेंगे, कॉमा लगाएंगे। अब ये पूछ रहा है नंबर ऑफ करेक्टर, आप कितने करेक्टर चाहिए, तो फोर करेक्टर चाहिए मुझे सी एच आई एन। ओके, तो यहाँ पर मैं फोर टाइप करूंगा और यहाँ पर ब्रैकेट को क्लोज करता हूँ, इंटर मारता हूँ, तो यहाँ पर सी एच आई एन आ गया है ना। चलो एक बार देख लेते हैं इंसर्ट फंक्शन के द्वारा भी। तो आप यहाँ पर टाइप करेंगे mid और गो करते हैं तो mid आ गया है। आप ओके करते हैं तो यहाँ पर देखेंगे टेक्स्ट पूछ रहा है, तो टेक्स्ट हमारा विराट लेता हूँ इस बार भी। अब स्टार्ट नंबर यानी कि आपको क्या सर्च कराना है मिडिल से, तो मैं चाहता हूँ के यू एम, ये तीन लेटर हैं वो हमारे सर्च होके आए। तो के किस नंबर पे आ रहा है, one two three four five six seven letter पे, तो आप सेवन स्टार्ट नंबर देंगे सेवन, और उसके बाद करेक्टर कितने चाहिए, तो के यू एम चाहिए थ्री करेक्टर, तो आप थ्री टाइप करेंगे और गो करते हैं तो यहाँ पर के यू एम भी आ गया। बाकी जगह आप कर सकते हैं खुद ही। इसके बाद आप बात करते हैं concatenate फॉर्मूले के बारे में। तो concatenate formula क्या करता है, ये आपके किसी भी अलग-अलग सेल में दिए हुए टेक्स्ट को जोड़ता है एक साथ में। तो चलो लगा के देख लेते हैं एक बार। आप इक्वल टाइप करेंगे सी ओ एन, आप यहाँ पर देख रहे होंगे नीचे साइड में formula आ रहा है, आप यहाँ पर टैब दबाकर भी फॉर्मूले को लगा सकते हैं। अब ये पूछ रहा है टेक्स्ट वन, तो मैं चाहता हूँ सचिन और सचिन सिंह दोनों एक ही सेल में जुड़ के आ जाएं। तो अब मैं फर्स्ट में दूंगा सचिन को, कॉमा लगाऊंगा, यहाँ पर सिंह है उसे सेकंड टेक्स्ट में दूंगा। आप चाहें तो थ्री फोर और बहुत से टेक्स्ट को एक साथ जोड़ सकते हैं एक सेल में। तो मैं फिलहाल यहाँ पर ही क्लोज करता हूँ ब्रैकेट को और इंटर मारता हूँ। तो आप देखेंगे सचिन सिंह एक साथ में एक सेल में आ गया। तो ये काम हमारा concatenate formula करता है। चलो मैं इस बार भी इंसर्ट फंक्शन के द्वारा इसको लगाता हूँ। तो आप इंसर्ट फंक्शन पे जाएंगे और टाइप करेंगे C O N C A T E N A T E और आप गो करेंगे तो formula आपका आ गया, वो करेंगे। यहाँ पर टेक्स्ट वन देंगे आप, जैसे कि मैं यहाँ पर विराट को और कुमार को एक साथ लिखना चाहता हूँ तो मैं विराट लिखूंगा। टेक्स्ट टू में आप कुमार देंगे। टेक्स्ट थ्री आप चाहे दे सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पर ही इसको एंड करूंगा और ओके करूंगा। तो यहाँ पर देखेंगे आप विराट कुमार भी यहाँ पर आ गया है। इसी प्रकार से आप और जगह पर लगाना चाहते हैं formula तो इसे फिल आउट कर सकते हैं। तो मैंने फिल आउट कर दिया है, तो आप देखेंगे सभी जगह ये formula हमारा लग गया है। तो मुझे लगता है आपको समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसे लाइक कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। अगर हमसे और कुछ पूछना है, कुछ सवाल है आपके, तो हमें ask dot Learn By Watch dot com पर जाकर पूछ सकते हैं। और अगर हमारे और भी फॉर्मूले हैं जैसे कि अपर है, लोअर है, प्रॉपर है, इन फॉर्मूले को देखना है तो हमारे YouTube channel W W dot YouTube dot com slash Learn By Watch पर आकर देख सकते हैं। तो मिलते हैं अपनी नई वीडियो में, जिसमें मैं आपको ट्रिम, लेन और रिप्लेस फॉर्मूले के बारे में बताऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।